श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। देखिए, सात तारीख को व्रत की पूर्णिमा यानी पूर्णिमा की तिथि है और अगर आपका कोई कार्य ऐसा है जो काफ़ी समय से अटका पड़ा हुआ है तो गुरुजी ने बड़ोदरा गुजरात से एक नया उपाय बताया था। इस उपाय को आप करके देखिए, आपका कार्य अगर अटका पड़ा हुआ है, किसी कारणवश नहीं हो पाता, क्योंकि क्या होता है, गुरुजी ने बताया था कि हम आ, कई बाधाएँ ऐसी आ जाती है कि अपना कार्य होता ही नहीं, होते होते भी अटक जाता है। तो आप इस उपाय को करके देखिएगा। अगर हमें पितृदोष लगा हुआ है और पितृदोष के कारण अगर हमारा कार्य अटक रहा है तो इस उपाय को करने से वह आपका कार्य अवश्य सफल होगा। और हमें पता भी नहीं है कि हमें पितृदोष लगा हुआ है, फिर भी आप इस उपाय को कर सकते हो। तो बहुत अच्छा उपाय, पूर्णिमा का दिन है, बुधवार का दिन है, आप जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है Moditi official चैनल पर। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो उपयोगी रहे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम तो एक बार मंत्र का दान जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो क्या करेंगे अपन, देखिए इस उपाय को करने के लिए हमें चाहिए सबसे जरूरी है पंचामृत। जी हाँ, पंचामृत कैसे तैयार किया जाता है तो आप देखिए वीडियो में। हम लेंगे थोड़ा सा कच्चा दूध, एक कटोरी ले लीजिएगा, उसमें लेना थोड़ा सा कच्चा दूध। कच्चा दूध डालने के बाद उसमें डाल देंगे हम दही। दही डालने के बाद हम डालेंगे उसमें शहद। शहद डालने के बाद उसमें डालेंगे हम शक्कर। शक्कर डालने के बाद उसमें हम डालेंगे घी। ये पांच वस्तुएं डालकर ही पंचामृत तैयार किया जाता है। तो आपने तैयार किया पंचामृत, थोड़ा सा आप तैयार कर लीजिएगा। अब आपको चाहिए इसमें एक बेलपत्री। जी हाँ, अब ध्यान सुनिएगा इस उपाय को करना कैसे है। आप जाइए महादेव के मंदिर। देखिए, हम हमेशा जब भी महादेव के मंदिर जाते हैं तो सबसे ध्यान रखा करो, जब मंदिर चढ़ते हैं, मंदिर में प्रवेश करते हैं, जो दहली होती है ना उस पर जरूर हाथ लगाकर स्पर्श करा करो, ठीक है। आप जो बेलपत्री लेकर गए हो ना, उस बेलपत्री को आपको महादेव की सबसे छोटी पुत्री पुत्री माँ अशोक सुंदरी का जहाँ स्थान होता है, अगर नहीं पता है तो आप वीडियो में देखिए, यहाँ पर एक मोटी सी लाइन होती है, यहाँ महादेव की सबसे छोटी पुत्री माँ अशोक सुंदरी का स्थान होता है। तो यहाँ आप चढ़ाइए बेलपत्री। आप बेलपत्री चढ़ाओगे कैसे? देखो, हम हमेशा जो उपाय करते आ रहे हैं ना, उसमें बेलपत्री चढ़ाते हैं कि डंडी का भाग जहाँ से जल भेके जाता है उस दिशा में करते हैं। पर इस उपाय को करने के लिए आपको बेलपत्री की जो डंडी का भाग करना है वो करना है महादेव की ओर। जी हाँ, जो डंडी का भाग करेंगे वो महादेव की ओर रहेगा और पत्ती का भाग जहाँ से जल बह के जाता है उस दिशा में होगा। इस बात का ध्यान रख के चढ़ाइएगा, समर्पित कीजिएगा। चिकना भाग नीचे की ओर आएगा। अब क्या करेंगे, जो पंचामृत लेके गए आपको उस पंचामृत को थोड़ा सा पंचामृत जो बेलपत्री चढ़ाई ना आपने उसके ऊपर चढ़ा दो, ठीक है। अब थोड़ा पंचामृत आपको क्या करना है, महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए कर दिया। एक लोटा साफ जल लेके जाना, उस साफ जल को आपको महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है।
बस इतना सा करना है। पर देखो, ध्यान रखना, डंडी का भाग महादेव की ओर आना चाहिए, पत्ती का भाग जल बह के जाता उधर आएगा। पहले पंचामृत चढ़ाएँगे बेलपत्री के ऊपर, फिर समझा रही हूँ मैं आपको, ठीक है? और फिर थोड़ा सा जब पंचामृत बचा लेना, वो शिवलिंग के ऊपर आपको समर्पित करना है। ऐसा इस उपाय को करने से क्या होता है, ध्यान सुनिए। कभी कभी क्या होता है, हम महादेव के मंदिर जाते हैं, जल हमारे हाथ से छलक जाता है, गिर जाता है, या कभी कभी ऐसा होता है कि हाथ लोट, लोटा हाथ से छूट जाता है। तो ये सब चीजें कब होती है, जब हमारे पूर्वज प्यासे रहते हैं, भूखे रहते हैं। तो इस उपाय को करने से क्या होगा, हमारे पूर्वजों को तृप्ति मिलेगी, उनकी भूख प्यास मिटेगी। और अगर आपका कार्य इस वजह से अटक रहा है या किसी अन्य कारणों से अटक रहा है तो वह कार्य आपका जरूर सफल होगा। तो बहुत अच्छा उपाय, एकदम नया उपाय, एक बार आप करके देखोगे और एक ही बार करना है इस उपाय को, तो करके जरूर देखिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।